Hello dear students, I am Dr Shiv Shanker Vyas, Assistant Professor, Government Law PG College Bikaner. हम ने अपनी कल की जो क्लास थी उसमें LEGAL AID UNDER CPC यानी कि सिविल प्रक्रिया संहिता के तहत विधिक सहायता संबंधी प्रावधानों पर चर्चा शुरू की थी और स्पेशली हमने उसमें ऑर्डर 33 आदेश 33 इस संदर्भ में जो प्रावधान करता है उस पर चर्चा की और चार बिंदु हमने अपनी कल की क्लास में चर्चा की थी, जिसमें सबसे पहला बात हमने की थी कि आदेश 33 नियम 1 ये बताता है कि निर्धन व्यक्ति कौन है। फिर हमने बात की थी कि आदेश 33 नियम 1ए जो ये बताता है कि जिस प्रकार जिस जो कोई व्यक्ति ये कह रहा है कि मैं निर्धन हूँ तो उसकी जांच की जाएगी। ऑर्डर 33 रूल 2 ये कहता था कि आवेदक जो होगा वो अपनी मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी का ब्यौरा में मूल्य देगा। फिर हमने रूल 3 में बात की थी कि जो निर्धन व्यक्ति के द्वारा किया जाएगा खुद के द्वारा आवेदन या उसके द्वारा प्राधिकृत अभिकर्ता के द्वारा यह आवेदन किया जा सकेगा। और नियम 4 में हमने चर्चा की थी कि इस प्रकार जो आवेदन किया गया है न्यायालय ऑन मेरिट उसकी जांच करेगा और यदि ऐसा आवेदन उसके प्राधिकृत एजेंट के द्वारा किया गया है तो कमिश्नर के द्वारा उसकी जांच करवाई जाएगी। आज हम बात कर रहे हैं उससे आगे कि इस प्रकार जिस व्यक्ति ने निर्धनवाद के लिए आवेदन किया है तो ऑर्डर 33 रूल 5 बताता है कि इस प्रकार के आवेदन को कब नामंजूर किया जा सकता है, यानी कि आवेदन को नामंजूर किए जाने के जो प्रोविजंस हैं उनका उल्लेख ऑर्डर 33 रूल 5 में किया गया है। तो निम्नलिखित परिस्थितियों में न्यायालय क्या कर सकेगा, इस प्रकार के आवेदन को नामंजूर कर सकेगा। ग्राउंड नंबर फर्स्ट, जहां आवेदन आदेश 33 नियम 2 व 3 की अपेक्षा अनुसार नहीं किया गया है, यानी कि हमने ऊपर चर्चा की थी कि आवेदन की जो विषय वस्तु होगी, रूल 2 क्या कहता था कि वह अपनी मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी होगी उसका ब्यौरा मूल्यों के सहित देगा, उस पर हस्ताक्षर करेगा और सत्यापन करेगा। और आवेदन रूल 3 ये कहता था कि आवेदन स्वयं के द्वारा किया जाएगा और अगर स्वयं के द्वारा नहीं किया जाता है तो ऑथराइज्ड एजेंट के द्वारा किया जाएगा। तो पहला ग्राउंड ये है कि जहां इस प्रकार नियम 2 और 3 की पालना नहीं की गई है या उस रीति के अनुसार उसका आवेदन नहीं किया गया है तो उसे नामंजूर किया जा सकेगा।
ग्राउंड नंबर टू, जहां आवेदक निर्धन व्यक्ति नहीं है, यानी कि हमने बात की थी कि ऑर्डर 33 रूल 1 ये बताता है कि निर्धन व्यक्ति कौन है, और बात उसके बाद हमने बात की थी ऑर्डर 33 का रूल वन ए जो ये कहता है कि इस प्रकार जो व्यक्ति कहता है कि मैं निर्धन हूँ तो उसकी निर्धनता के उस ग्राउंड की जांच की जाएगी, तो अगर वो निर्धन नहीं निकलता है तो भी उसके आवेदन को नामंजूर किया जा सकेगा। ग्राउंड नंबर थर्ड, जहां आवेदक ने आवेदन करने के ठीक दो माह पहले संपत्ति का अंतरण किया ताकि वह निर्धन के रूप में वाद ला सके। बात को समझिए कि जैसे एक्स नाम का कोई व्यक्ति है और वो निर्धनवाद के रूप में आवेदन करता है और उस आवेदन किए जाने के ठीक दो माह पूर्व वह अपनी प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र कर देता है, अंतरण कर देता है ताकि वह निर्धन के रूप में वाद ला सके। यहाँ पर ये सिद्ध करने वाली बात आएगी कि उसके पास में कोई प्रॉपर्टी थी और उस प्रॉपर्टी को उसने इस प्रकार का वाद लाने से पूर्व क्या किया है, ट्रांसफ़र किया है। तो ग्राउंड नंबर थर्ड क्या हो जाएगा कि आवेदक ने आवेदन करने के ठीक दो माह पूर्व इस प्रकार का अंतरण कर दिया संपत्ति का, जिससे कि वह निर्धन के रूप में वाद ला सके। ग्राउंड नंबर फोर्थ, जहां कॉज ऑफ एक्शन प्रकट नहीं होता, यानी कि वाद हेतुक उसके जो स्टेटमेंट है, उसके जो अभिकथन है, उससे अगर वाद हेतु प्रकट नहीं होता है तो भी क्या किया जाएगा, इस प्रकार के आवेदन को नामंजूर कर दिया जाएगा। ग्राउंड नंबर फिफ्थ, जहां उसने वाद की विषय वस्तु के बारे में कोई ऐसा करार किया है जिसके अधीन किसी अन्य व्यक्ति ने ऐसी विषय वस्तु में हित प्राप्त कर लिया है, यानी कि उसने किसी अन्य व्यक्ति के साथ एग्रीमेंट कर लिया और इसके तहत उस अन्य व्यक्ति ने उस सब्जेक्ट मैटर में, उस विषय वस्तु में हित प्राप्त कर लिया है। ग्राउंड नंबर सिक्स, जहां उसका वाद किसी विधि के द्वारा वर्जित है, बार्ड बाय लॉ, किसी भी विधि के तहत अगर उसका जो वाद है वो विधि द्वारा वर्जित है तब नहीं ला सकेगा। एंड लास्ट, जहां उसने निर्धन वाद लाने के लिए वित्त पोषण प्राप्त कर लिया है, यानी कि किसी और से फाइनेंस सपोर्ट लिया है, तो ऐसी स्थिति में वह जो आवेदन है नामंजूर कर दिया जाएगा। तो ये जो रूल फाइव है ऑर्डर थर्टी थ्री का, बड़ा ही इम्पोर्टेंट हो गया, जो हमें ये बताता है कि इस प्रकार जिस व्यक्ति ने निर्धनवाद के रूप में वाद लाने की अनुमति मांगी है तो न्यायालय इन परिस्थितियों में जिनका उल्लेख इस नियम पाँच में किया गया है क्या कर सकेगा, नामंजूर कर सकेगा। यानी कि रूल टू और थ्री के तहत रीति के अनुसार आवेदन नहीं किया है, वो निर्धन व्यक्ति नहीं है।
उसने आवेदन से ठीक दो माह पहले अपनी संपत्ति का ट्रांसफ़र कर दिया है, कॉज ऑफ एक्शन प्रकट नहीं हो रहा है, उसने विषय वस्तु के संबंध में किसी अन्य व्यक्ति से करार कर लिया है, उसका जो वाद लाने का अधिकार है वो किसी विधि द्वारा वर्जित है, या उसने इस निर्धनवाद के लिए वित्त पोषण प्राप्त कर लिया है, तो इन आधारों पर क्या हो जाएगा, उसके आवेदन को नामंजूर किया जा सकेगा। नेक्स्ट रूल ये कहता है कि साक्ष्य लेने के लिए दिन की सूचना। यदि न्यायालय ने उक्त प्रकार से आवेदन को नामंजूर नहीं किया है, यानी कि ऑर्डर 33 रूल 5 में जिन ग्राउंड्स का उल्लेख किया गया है उसके तहत न्यायालय के द्वारा आवेदन को नामंजूर नहीं किया गया है, तो न्यायालय सुनवाई के लिए दिन निश्चित करेगा जिसकी सूचना कम से कम 10 दिन पूर्व विरोधी पक्षकार व सरकारी वकील को दी जाएगी। यानी कि निर्धनवाद के रूप में वाद को चलाने के लिए साक्ष्य देने की सूचना के बारे में ऑर्डर 33 रूल 6 ये प्रोविजन करता है कि ऑर्डर 33 रूल 5 में न्यायालय अगर आवेदन को नामंजूर नहीं करता है तो न्यायालय सुनवाई के लिए दिन निश्चित करेगा और जिसकी सूचना कम से कम 10 दिन पूर्व विरोधी पक्षकार को और सरकारी वकील को दी जाएगी। ऑर्डर 33 रूल 7 ये कहता है कि न्यायालय और ऑर्डर 33 रूल 6 में तय किए गए दिन जो है दोनों पक्षकारों के साक्ष्य लेगा। और स्पेशल बात यहाँ पर क्या होगी, साक्ष्यों की परीक्षा केवल ऑर्डर नियम 5 जिसकी हमने ऊपर बात की थी कि किन आधारों पर नामंजूर किया जा सकता है, तो जो उसका ग्राउंड बी सी और डी है उसी के पर साक्ष्य लिया जाएगा। अर्थात क्या आवेदक निर्धन है या नहीं है, उसने संपत्ति का अंतरण कर दिया है या कॉज ऑफ एक्शन प्रकट नहीं होता है, इन बातों पर क्या करेगा न्यायालय उस निर्धारित तारीख को साक्ष्य लेगा। यानी कि साक्ष्य लेने की जो बात है वो लिमिटेड हो गई कि वह और इस रूल 5 के क्लोज ख ग और ड इन विषयों पर क्या करेगा, साक्ष्य लेगा। तो 5 में हमारे पास में ग्राउंड आ गए, कब नामंजूर करेगा। 6 कहता है कि अगर नामंजूर नहीं कहता है तो साक्ष्य लेने के लिए दिन की सूचना दी जाएगी, जिसकी विरोधी पक्षकार को और सरकारी वकील को कम से कम 10 दिन पूर्व सूचना दी जाएगी कि साहब हम इस दिन साक्ष्य लेंगे। अब वो जो तारीख तय हुई है उस दिन न्यायालय क्या करेगा, साक्ष्य लेगा दोनों पक्षकारों के। साक्ष्य किस बात पे लेगा, नियम 5 जो हमने चर्चा की थी उसके बी सी और डी जो ग्राउंड है उन पे साक्ष्य लिया जाएगा। फिर ऑर्डर 33 का रूल 8 आवेदन को मंजूर किया जाना। जहां आवेदन को मंजूर किया जाता है ऐसी स्थिति में क्या कर दिया जाएगा, उसे रजिस्टर्ड कर दिया जाएगा, संख्याकित कर दिया जाएगा। यानी कि न्यायालय ने क्या किया है, आवेदन को नामंजूर नहीं किया है, साक्ष्य लेने की तारीख थी, उस दिन साक्ष्य ले भी लिया और लेने के बाद में उसे स्वीकार कर लेता है, तो न्यायालय क्या करेगा, उस मामले को संख्याकित और रजिस्ट्रीकृत कर लेगा, यानी कि उसे अपने रिकॉर्ड पर ले लेगा। इस प्रकार ये प्रक्रिया यहाँ तक हमारी चलेगी। नेक्स्ट क्लास में हम इससे आगे चर्चा करेंगे। धन्यवाद।